विपक्ष के पास कोई है उनका एक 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 है कि हमें मोदी को रहना है उनका और कोई एम नहीं है उनका एजंडा बेसक और राम मंदिर लेकिन फ्यासला तो हम सुप्रीम कोट का माननेंगे इसको यह चाहिए था राम मंदिर बन जा है वो बन चुका है अब तो दूसरे लोग करने के मुद्धा क्या होना से यह आप अगनी वीर में जोइन करते हो तो आपको एक टेइस लाग रुपे आपके एक नए बिजनस को करने के लिए मिल गए एक लाइन तो आपने सुनी होगी मंदिर वहीं मनाएंगे लेकिन तारीक नहीं बताएंगे लेकिन मंदिर भी मन रहा है और तारीक भी बता दी गई है नमस्कार आपने देखना चलू कर दिया इता न्यूस 15 और मैं हूं आपके साथ सक्षम्दिवारी आज हम जिस मुद्ध सरकार को घेर रही है और कह रही है कि केवल मंदिर एक मुद्धा है बाकी और कोई किसी प्रकार का मुद्धा नहीं है क्या तो आज हम इसी पर जंता से चर्शा करेंगे कि जंता कितनी खुश है और कितनी नाखुश है जो 22 जनवरी को जो क्या कहते है जो तारीक बताई गई तो यहां जाते हैं यहां जाते थे पंडाल में भगवान राम की मौर्ति अच्छी नहीं लगते थे जो भी सुप्रीम कोट का फैसला भी मैं मानता हूं कि काफी लेट आया है पैसला काफी पहले होना चाहिए तो काफी अच्छा है कि मंदिर बन रहा है लेकिन विपक्स जो है वो यह आरोप लगा रही है कि जब भारती जंता पार्टी आई थी तो भारती जंता पार्टी का मुखे जिंटा था कि राम मंदिर मनाएंगे अब राम मंदिर भी मन रहा है तो राम मंदिर के वार उनका क्या प्लैन है क्या और केवल राम मंदिर ही उन पूरा मीडिया तीन-चार दिन तक तो यही कवरेच चलेगी कि राम मंदिर में मोदे जी गए योगी जी गए उनके साथ उडगात और वही चलता रहेगा वह सभी जाएंगे अच्छी बाकिने तब तो जाएंगे राम मंदिर में सभी जाएंगे आपको क्या लगता है कि यह वाकए बड़ा मुद्दा है या केवल मनला इसको लाही बहुत बड़ा मुद्दा है देश में सरकार किसी की भी हो सब लोगट टिक्टे फ्री कर रहे हैं राम मंदिर के था कि विपक्ष यह कह रहा था कि केवल भारती जंदपटी तब 2014 में थी तो अब राम मंदिर भी मन रहा है तो इसके आगे उनके पस क्या प्लाइन कि विपक्ष के कोई है उनका एक हम यह मोधी को ओ रहाना है उनका और कोई है सिर्फ मोधी लुवत्पूटारी पर इतने बड़े देश में ही विरोजकारी को इतने बड़े देश में खतम करना जो इतने सालों से है वो दीरे-दीरे होगा एक दम से नहीं हो जाएगा आप देश कहां था और कहां पहुंच गया है अब देश की मार्किट देखो देश की सब्सक्राइब हर एक चीज इंफस्ट्रक्टर जो भी देखो देश का देश कहां पहुंच गया जो किसान का लड़का है जो पहले मेहनत करता था सुबह चार बजे उटकर रेस माजने जाता था दोड़ लगता था भारत माता की रक्षा के लिए ही तो उसकी नोकरी खतम करती चार साल की नोकरी है उसके बाद हो 11 लाग रूपर लेका घर आएगा उसके बा अगर आप अगनी वीर में जोइन करते हो तो आपको एक 23 लाग रूपर आपके नए बिजनस को करने के लिए मिल गए कि जो राम मंदर मन रहा है और अगर वाकई लोग इतना खुश है तो अगर जैसे यह राम मंदर मन जाएगा तो राम मंदर मनने के बाद लोग हमारे मार्च में क्या मुद्दा लेकर आएंगे क्योंकि मुद्दा में अभी जो अपनी एकनोमी उसको 3 trillion dollar की करने के लिए और भी काफी मुद्दें हैं देश को आगे ले जाने के लिए जो की कर रहे हैं कंटीनियू उस पर कंटीनियू काम चल रहा है आपको नहीं लगता कि वि कि 500 साल से राम मंदिर बनेगा नहीं बना हमारा सो भाग्या है कि हम उस मंदिर में जाके दर्शन करेंगे 20 जनवरी को और कहीं ना कहीं आदमी जो आज की युवा पीड़ी जो पड़ लगके जो नौकरी करना चाहिए उसको नौकरी भी तो नहीं मिल लगी बताओ राम जी क अगर कोई चीज बनती है न तो इसका रोजगार भी मनते हैं अगर गुजरात के अंदर सदार वल्लव भाई पटेल का स्टैच्यू मना है तो वहां भी रोजगार हैं तूरिस्त आते हैं टूरिस्त को गाइड आते हैं आपने इतनी चीज़ है कि नादी जो हमारे पूर मु से तूरिस्त है पहले से इसना त्रव मान दिल में जान Susi लगेंना लगते हैं डरहीं अब लगतर से खनके मन्दर के अंदर आ जाएंगे लेकिन अगर वो तो अगर वह अपन爬 गनवार आ तो यह से तो योगी ने भी बड़ा कुछ की है निवी बहुत कुछ की है सर दोजर चौबिस में आहउद्या में रामलळा का मन्दिर मन रहा है तो आपको क्या लगता है कि रामलला के मंदिर से फाइदा होगा कि नुकसान होगा क्योंकि देखिए एक जगा जंता बहुत खुश है कि रामला एक जगा उनके बगवान का नहीं इतना वाड़ा दर्बार मन रहा है पर एक जगा जंता जो नाखुश आ है कि कही ना गहीं ऑन इंप्लोजगारी एं तो यह बिरोजगारी यह कैसे खतम होगे और यह सवाल कैसे खतम होगे विपक्स के देखिए यार मुझे जो लगता है ना कि अब धर्म देखो सबको प्रिय होता है थींगा हमें अपना धर्म प्रिय आपको अपना और लोग अपना तो अगर भगवान राम हिंदुस्तान की तर्थी पर जनम लिया उन्होंने हम पाकिस्तान में आरफ में जाके तो उनका मंदिर नहीं सकते तो यहां बनने तो बहुत खुशी की बात है उससे किसी को अहतराज नहीं होना चाहिए और रही बात इंप्लाइमेंट की तो इंप्लाइमेंट आपने सुना को 2014 से पहले यह स्टार्टप वर्ड किसी ने साथ सुना भी नहीं होगा उसके बाद यह लाइम लाइट में फिर आपको पता है लगबग लगबग तीन हजार स्टार्टप रिस्टर्ड हुए थे जिन में से 100 प्लस अपने कर्म अपना धर्म लेकर कुछ तोड़ा भी करो तो यह है कि जितना भी जो भी यह इंप्लाइमेंट है और जितना भी इन्होंने रोजगार दिया केवल पेपर में प्रचार प्रसार में दिया जरू ग्राउंड रियल्टी में हुआ है बहुत चेंज हुए हैं मतलब मैं पर्सनली जो फील कर पाता हूं मुझे लगता है इंडिया कई स्टेप्स आगे बढ़ा है चाहें वो एजुकेशन के मामले में हो या वर्ड रेपूटेशन के मामले में हो या फिर मेडिकल की फील्ड में हो अब जो को बीड की बात चल रही थी तो आपको पता आपने स सुना हो कि साला लोग भीग मांग रहते हैं भाई हमें वैक्सिनेशन देदो हमें देदो क्यों एक टाइम यह था कि हमारे को पूछते नहीं थे लोग आज रेपूटेशन है इंडिया की भारत की एक रेपूटेशन है तो वह बहुत बड़ी बात है भाई हम जो रहे हैं व पास क्या मुद्धे रहेंगे देखिए आप भारती जंता पार्टी के पास जो मुद्धे रहने वाले वह तो उनकी जो डेक्लेरेशन बुक निकलेगी उसी में आप आप आए यह बहुत बड़ा मुद्धा था इसी इसी मुद्धे इसी जो नहीं का करके दिखा दिया उनक बना दिया भो सकता है कि कोई ऐसी चीज गलाएं जिसकी आपने उम्भी जब बड़े-बड़े मुद्धे दहारा 370 वह अटा थी आतंगवाद खतम करने के लिए बोला था आतंगवाद खतम कर दिया और क्या जिए राम मंद्र के लिए बोले ता राम मंद्र का यह सबसे ब झाल झाल